भारत की चंद्रयान तीन ने आज शाम 6 बच कर 4 मिनट पर चंद्रमा की सतह पर सफर लेंडिंग की है। इसके साथ ही चांद के साउथ पोल पर सौफ लेंडिंग कराने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है भारत। भारत की सुपलबदी ने दुनिया को लोहा मन्वा दिया है। इसके साथ ही प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने भारतवासियों को अड्रेस करते हुए ये कहा कि पहले लोग कहते थे चंदमामा दूर के और आज से लोग ये कहेंगे चंदमामा तूर के। बता दें कि चांद तक पहुच रखने वाले देशों में अब तक केवल अमेरिका, रूस और चीन का ही नाम लिया जाता था लेकिन आज चंद्रयान 3 के सफल परिक्षन के बाद भारत के पास लंबे समय से चली आ रही इस यथा स्तिती को बदलने का मौका साबित कर दिया चंद्रयान 3 पर सौफ लंडिंग करने में काम्याब रहा भारत, इतिहास में चंद्रमा की सतह पर सफल लंडिंग करने वाला भारत अब चौथा देश होगा रूस के चंद्र अभियान लूना 25 के विप्रीद भारत के चंद्रयान 3 के सफलता की संभावना कही अधिक बताई जा रही है चंद्रमा पर जिस जगह चंद्रयान 3 की लैंडिंग हुई उसके लगबग 100 किलोमिटर दू लूना 25 को लैंड कराना था बता दें कि इसमें एक तथ और भी है कि चंद्रयान 3 की लैंडिंग में चंद्रयान 2 अभियान की अनुभव से काफी मदद मिली है चंद्रमा पर सफल लैंडिंग के बाद इस रो का लक्षि सूरे और शुक्रु पर है चंद्रयान 3 की उपलब्धी के बाद टीम इसरों को बधाई देते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा कि भारत का सौर मिशन आदेते L1 जल्द ही लॉंच किया जाएगा और शुक्रू पर एक मिशन भीजने की भी उजना है